बिस्त्रित घोष्णा पत्र भारती जनता पार्टी का आने वाला है संकल्पत्र हमारा लेकिन ये चुनाओ केवल किसी को मुख्मंत्री बनाने का चुनाओ नहीं है या किसी पार्टी को सत्ता दिलाने का चुनाओ नहीं है ये चुनाओ है जारखंड को बचाने का चुनाओ रोटी बेटी और माटी इन तीनों की रख्षा करना हमारा संकल्प है बंगला देशी घुसपैठियों के कारण यहां की डेमोग्रफी तेजी से परिवर्तित हो रही है अब आप देख लीजिए हमारे संथाल परगना में कभी आदिवासी आवादी 44% से जादा थी घटके 28% नहे गई अगर बाकी आवादी भी देखें तो इन घुसपैठियों के कारण बाकी आवादी हिंदू और बाकी बुरी तरह प्रभावित हुई है लगातार कम हो रही है भारत की धरती पर जिनने जन में लिया है वो सब हमारे अपने लेकिन किसी दूसरे देश से लोग घुसपैठ आ कारी है क्कि वोट वेंग के लालच में हैमन सोरेन की सरकार गठवनन की सरकार इनको गुसवा रही है उनके आधार कारढ़ बन बारे हैं उनका वोटर root बेन नाम लिक्वा रही है और यह खत्रा इतना बड़ा है कि वह आते हैं हमारी धरती पर कबजह करते हैं माटी हमारी जा रही है किवल धर्ती पर कब जा नहीं करते हैं आदिवासी बेटियों से साधी करते हैं बेटियों के तुक्डे तुक्डे करके फैंके गए हैं रूबिका और अंकिता जैसी बेटियां काट-काट के फैंकती गई हैं कई बेटियों को भ्रम के जाल में फसा कर उनसे विवा बेटी हैं उसे साधी के उचुनाव ललवा दिया तो इस्थानी सरकार पर कबज़ा कर रहे हैं यहां के रोजगार की अफसर कम कर रहे हैं इसलिए रोटी मतलब रोजगार माटी मतलब हमारी धर्ती पर घुस पैठियों का कबजा ना हो और बेटी ये तीनों बचाना ये हमारा संकल्प है और इसके लिए हम जहार खंड में एन आर सी लागू करेंगे नागरिक्ता का रजिस्टर बनेगा जिसमें इस्थानी पयुक्ता कि नहीं हों स्टाइब निवासी रिजिस्टर होंगे और जो घुस्पैठिये हैं उनको चुं चुंचुंके बाहर निकाला जाएगा यह हमारा संकल्प है अम उमीद करहें कि अगए जो पॉइंट्ס रहे मैं जिम्मेही के कर दो कर दो